Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, अगर आपका एयरटेल का इंटरनेट स्पीड स्लो चल रहा है, आप किसी भी तरह से अपने एयरटेल का इंटरनेट स्पीड बढ़ा नहीं पा रहे हो, तो इस वीडियो को थोड़ा सा टाइम देके एंड तक पूरा देख लेना। यहाँ पर मैं आपको एयरटेल का एक ऐसा लेटेस्ट एपीएन सेटिंग बताऊंगा जिस सेटिंग की मदद से आपका इंटरनेट स्पीड दस गुना तक बढ़ जाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको पसंद है तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आगे चल के आपको ऐसे ही मज़ेदार वीडियोज़ मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, एयरटेल का नेट स्पीड बढ़ाने के लिए आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। Then यहाँ पर आपको दिख जाएगा SIM cards and mobile networks का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एयरटेल सिम को सिलेक्ट करना है। Then उसके बाद आपको दिख जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ दिख जाएगा प्लस का आइकॉन, तो आपके फोन पर ऊपर कॉर्नर की तरफ भी रह सकता है, तो आप ध्यान से देख के प्लस के आइकॉन पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा एक ब्लैंक पेज, जैसे कि मैं यहाँ पर फिलअप करूंगा, सेम टू सेम आपको अपने फोन पर कॉपी करना है। सबसे पहले आपको नेम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ए कैपिटल में I R T E L small letter में एक स्पेस लगा के आपको लिखना है एन कैपिटल में ई टी स्मॉल लेटर में, और एक स्पेस लगा के आपको लिखना है एम कैपिटल में ए एक्स स्मॉल लेटर में, और एक स्पेस लगाना है, फिर आपको लिखना है पी कैपिटल में आर ओ स्मॉल लेटर में। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने लिखा है Airtel net max pro, same to same आपको लिखना है अपने फोन पर। Then उसके बाद ओके कर दीजिए, नेम कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड पर आपको दिख जाएगा एपीएन का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको सभी स्मॉल लेटर में लिखना है A I R T E L, एक साथ आपको लिखना है G P R S, then उसके बाद एक डॉट लगाना है, फिर आपको लिखना है सी ओ एम। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है Airtel G P R S dot C O M dot com, same to same आपको लिखना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है। फिर आपको proxy not set, port not set रहने देना है। Then उसके बाद यूजर नेम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है एस कैपिटल में P double E D small letter में, एक साथ आपको बी कैपिटल में और टी स्मॉल लेटर में, और आपको एक डॉट लगा के यहाँ पर तीनों कैपिटल लेटर में लिखना है एम ए एक्स। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है speed bot dot M A X, तो सेम टू सेम आपको यहाँ पर लिखने के बाद ओके कर दीजिए, यूजर नेम भी कंप्लीट हो जाएगा। पासवर्ड नोट सेट रहने दीजिए, सर्वर पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद W W W dot G double O G L E, तो आपको यहाँ पर गूगल का सर्वर यूज़ करना है। Then उसके बाद डॉट सी ओ एम लगा देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है गूगल का सर्वर, सेम टू सेम आपको सर्वर पर क्लिक करके ऐसे लिखना है। Then उसके बाद ओके कर दीजिए, सर्वर भी कंप्लीट हो जाएगा। Then direct आपको नीचे आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा ऑथेंटिकेशन टाइप का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। सेकंड नंबर पर आपको दिख जाएगा पी ए पी का ऑप्शन, तो इसको सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एपीएन टाइप का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर में लिखना है D E F A U L T. Default लिखने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा एपीएन प्रोटोकॉल का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। I P V four slash I P V six select कीजिए। एपीएन रोमिंग प्रोटोकॉल आपको same I P V four slash I P V six select करना है। लास्ट आपको दिख जाएगा बीआरआर का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको अनस्पेसिफाइड को अनटिक करना है। Then उसके बाद एल टी से लेके आपको जी पी आर एस तक सिलेक्ट कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर किया है, सेम टू सेम करके आपको ओके कर देना है। अगर आपके फोन पर ये सपोर्ट नहीं कर रहा है आपका एपीएन सेव नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ से सबको अनटिक करके सिंगल एलटीई को सिलेक्ट करना है। Then उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको मोर के ऑप्शन पर टैप करना है और इसको सेव करना है। सेव करते ही आप देख सकते हो हमारा जो न्यू एपीएन है वो ऊपर की तरफ आ चुका है सेकंड नंबर पर। तो इसको सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपका इंटरनेट रिफ्रेश हो जाएगा। यहाँ से बैक कीजिए, अपने डाटा को ऑफ कीजिए और अपने फ़ोन को एक बार रिबूट कर दीजिए। रिबूट करने के बाद अपने फ़ोन की इंटरनेट को ऑन कीजिए, फिर देखिए कि आपका इंटरनेट स्पीड कितना ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Thank you so much for watching this video.